नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त विनय और स्वागत करता हूं आपका वीडियो नंबर 40 में। दोस्तों वीडियो नंबर 40 में अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जो हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों वो है Longest consecutive sequence. तो यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा है given an unsorted array of integers num, return करना है the length of the longest consecutive element sequence. You must write an algorithm that runs in order of n time. Okay, एक लूप लगाना है, मतलब एक लूप का मतलब यहाँ पे एक ही बार ट्रेवर्स करने की ज़रूरत पड़े अपने को, कुछ इस तरीके से अपने को यहाँ पे सॉल्व करना है। ओके फाइन। उसके बाद फिर आ, यहाँ पे इनपुट दे के रखा है अपने को एक, ठीक है, एक एरे दे के रखा है अपने को, यहाँ पे फोर आउटपुट में आ रहा है। इसका मतलब लॉन्गेस्ट कंसेक्यूटिव सीक्वेंस है वन टू थ्री और फोर। तो लॉन्गेस्ट कंसेक्यूटिव जो एलिमेंट है वो है वन टू थ्री फोर, इसीलिए यहाँ पे लेंथ जो है फोर है। यहाँ पे लॉन्गेस्ट कंसेक्यूटिव सीक्वेंस जो है वो ज़ीरो से लेके ज़ीरो वन टू भी है, थ्री भी है, फोर भी है, फाइव भी है, सिक्स भी है, सेवन भी है, एट भी है। तो ज़ीरो से लेके एट का मतलब नाइन यहाँ पे है, तो इसलिए आउटपुट नाइन आएगा। मेरे हिसाब से आप क्वेश्चन का आइडिया समझे होगे। अब इसको अपन डिकोड करने की कोशिश करते हैं। देखो ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है, इसका नाम है consecutive longest consecutive sequence, longest consecutive sequence. देखो इसका आइडिया क्या है, अपने को एक एग्जांपल लेते हैं अपन सबसे पहले। जैसे यहाँ पे टेन है, फोर है, टू हंड्रेड है, वन थ्री टू। देखो यहाँ पे ज़ीरो भी हो सकता है, देखो ज़ीरो मल्टीपल टाइम आया है। ओके, यहाँ पे डुप्लीकेट्स भी हो सकते हैं। तो एक काम करते हैं यार, आ, एक काम करते हैं अपने को ना यहाँ पे डुप्लीकेट से अपने को यहाँ पे कोई फ़ायदा पहुँचने नहीं वाला, क्योंकि लॉन्गेस्ट कंसेक्यूटिव सीक्वेंस में डुप्लीकेट को आपको काउंट नहीं करना है। तो पहला चीज़ तो यही है, इसमें डुप्लीकेट आपको यहाँ पे हटाने पड़ेंगे। तो एक काम करते हैं, डुप्लीकेट हटाने के लिए सबसे सस्ता तरीका इस्तेमाल करते हैं। सो जो सबसे सस्ता तरीका है दोस्त वो है इसको सेट में कन्वर्ट कर दो। ठीक है, लेट से आपके पास नम्स नाम का एरे है, ठीक है, इसको आप क्या करो, सेट में कन्वर्ट कर दो। ठीक है, एक चीज़ अपन कर दिए। नंबर वन काम अपन क्या किए यहाँ पे, नम्स नाम के एरे को सेट में कन्वर्ट कर दिया। अब सेट में क्या होता है, ऑर्डरिंग भले आपकी बिगड़ सकती है, जो भी ऑर्डर में एलिमेंट है वो बिगड़ जाएगा, लेकिन कोई भी डुप्लीकेट प्रेजेंट नहीं होगा। ठीक, पहला काम तो हो गया। दूसरा काम, बेसिकली आप इसको इस तरीके से समझ लो कि यहाँ पे लॉन्गेस्ट सीक्वेंस निकालना है, तो आप इस सीक्वेंस को जो भी नाम देना चाहो वो दे दो। जैसे मान लो मैंने नाम दिया इसको स्ट्रीक, सबसे लंबा स्ट्रीक यहाँ पे अपने को बनाना है, सबसे लंबा स्ट्रीक किस एलिमेंट का बनता है। तो जैसे लेट से मैं अगर बोलता हूँ हंड्रेड, हंड्रेड का जो अगला एलिमेंट, मान लेते हैं कि हंड्रेड हमारा पहला एलिमेंट है, ठीक है, अपने जो स्ट्रीक है उसका पहला एलिमेंट हंड्रेड है। तो मैं चेक करूंगा कि वो कैसे चेक करेंगे कि ये हमारा पहला एलिमेंट है। बहुत सिंपल सी बात है, उसके पिछला वाला एलिमेंट अगर प्रेजेंट नहीं है तो वो पहला एलिमेंट है। तो हर बार मैं एज्यूम करके चलूंगा कि ये मेरा पहला एलिमेंट है। तो लेट से हंड्रेड मेरा पहला एलिमेंट है, तो मैं देखूंगा क्या नाइन्टी नाइन प्रेजेंट है क्या यहाँ पे, अच्छा नहीं है तो ये ठीक है, ये पहला एलिमेंट है। अगर पहला एलिमेंट है तो इसको मान लो कि ये पहला एलिमेंट है और आप करंट स्ट्रीक को वन रख दो, ठीक, ये मान लो कि ये करंट नम है और करंट स्ट्रीक को आपने वन रख लिया। अब मैं एक लूप में दौड़ लगाऊंगा और दौड़ लगा के इसके आगे से मैं चेक करूंगा कि क्या इसको इस नंबर को प्लस करने से, प्लस वन अगर मैं करता हूं तो क्या वो प्रेजेंट है। अगर मिलता है तो करंट स्ट्रीक को, करंट नम जो है आपको, करंट नम को एक कदम आगे बढ़ा दो, करंट स्ट्रीक को एक बढ़ा दो, ठीक है। अब मैं आपको लिख के बताता हूँ, आपको ऐसे समझ में नहीं आएगा। जैसे मान लो, मान लो एक काम करते हैं, देखो ये सेट बन गया तो इसी एग्जाम्पल को पकड़ लेते हैं और ये अपना अगर सेट में कन्वर्ट हो जाएगा तो मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, एल्गोरिदम जैसा लिख ही देता हूँ, वो ज़्यादा बेहतर होगा के लिए। तो देखो लेट से हमारे पास फंक्शन है def longest consecutive sequence, consecutive sequence, ठीक है। अब यहाँ पे ये क्या क्या दे रहा है अपने को, ठीक है, एक नम्स नाम का लिस्ट दे रहा है बेसिकली, ठीक है। मैं यहाँ पे नम्स नाम का लिस्ट दे दिया और अपने को रिटर्न क्या करना है, एक सिंगल नंबर ही रिटर्न करना था जो कि इंट है, ठीक। अब देखो सबसे पहला चेक क्या करोगे, if not nums, उस केस में क्या करो बताओ, अगर एलिमेंट ही नहीं है आपके एरे में तो उस केस में आप क्या रिटर्न करोगे, बहुत सिंपल सी बात है, जीरो रिटर्न करो, ठीक, ओके। अब आप क्या करो, उस नम का सेट बना लो, तो मैं इसको नाम देता हूँ नम अंडरस्कोर सेट। सेट बनाने के लिए कुछ नहीं, सेट फंक्शन का यूज़ कर लो और पकड़ा दो अपना नम्स नाम का एरे, ये बन गया सेट। तो सेट बनने से क्या होगा, एक इस तरीके से अपने पास सेट आ गया। यही एग्जाम्पल को पकड़ लेते हैं, ये एग्जाम्पल है हमारा hundred four two hundred one three, यहाँ पे लिख लेता हूँ हंड्रेड फोर, उसके बाद hundred four two hundred one three two, two hundred one three two. तो यहाँ पे सेट बन गया। अब सेट में ऑर्डर कुछ भी आ सकता है, तो चल मान लेते हैं एकदम सिंपल one two three four hundred और ये टू हंड्रेड, ऐसा कुछ ऑर्डर आया होगा, ठीक, ओके। अब हम क्या करेंगे, एक, इसको एक स्ट्रीक नाम का डब्बा ले लेते हैं, लॉन्गेस्ट अंडरस्कोर स्ट्रीक, ठीक है। इनिशियली इसको ज़ीरो रखते हैं। अब एक लूप दौड़ाते हैं इसमें, फॉर आ, मैं चेक करूंगा, मैं हर बार जैसा कि आपको बोला मैं फर्स्ट वाले नंबर को मान के चलूंगा ये मेरे स्ट्रीक का पहला नंबर है, ठीक है। तो वो चीज़ चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बेसिकली वहाँ पे एक कंडीशन अपने को लगानी पड़ेगी। तो सबसे पहले तो इस नम में आप दौड़ लगा दो, तो नम में दौड़ लगाने, नम्स में दौड़ लगाने के लिए इस तरीके से लिख दो फॉर नम इन, ये जो भी आपके पास सेट है, तो ये मैं लिख दिया नम अंडरस्कोर सेट, ये मैंने दौड़ लगा दी। अब दौड़ लगाने के बाद इसको मान लेते हैं कि ये पहला एलिमेंट है मेरे स्ट्रीक का, तो मैं क्या करूंगा, पहला एलिमेंट चेक करने के लिए if num minus one not in, not in num underscore set, तो इससे क्या पता चल जाएगा, इस वाली लाइन से पता चल जाएगा कि ये फर्स्ट एलिमेंट है मेरी स्ट्रीक का, फर्स्ट एलिमेंट।
ठीक, अब मैं क्या करूंगा, <coughs> आ, दो चीज़ है, एक तो लॉन्गेस्ट स्ट्रीक है और एक करंट स्ट्रीक। करंट स्ट्रीक जो है वो चेंज होता रहेगा और करंट जो नम है वो भी चेंज होता रहेगा। तो मैं दो डब्बे लेता हूँ, एक current num, current underscore num. तो यहाँ पे इस ये नम जो भी अपने को मिला पहली बार में उसको मैंने डाल देता हूँ करंट नम में, और करंट स्ट्रीक को इनिशियली वन रखता हूँ। करंट अंडरस्कोर स्ट्रीक जो है वो इनिशियली क्या हुई, वन हुई। ठीक है, ये जो पहला एलिमेंट आया वो एक तो हमारी स्ट्रीक होगी ही। उसके बाद यहाँ पे अगेन मैं एक लूप चलाता हूँ। अब आप सोच रहे होगे सर लूप के अंदर लूप, ये तो ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर, नहीं, ऐसा नहीं होगा। आपके पास जो एलिमेंट है वो फाइनाइट है, ठीक है, तो आप लूप के अगर अंदर लूप चला रहे हो तो उस केस में देखो फाइनाइट कैसे है, यहाँ पे आपको देखे भी रखा है कि ये जो नम्स का लेंथ है वो देखो कुछ ना कुछ नंबर के रेंज के अंदर है, ठीक, तो इसका नम वैल्यू जो है इसके ऊपर नहीं जाएगा। तो अगर आप इस वाले लूप के अंदर में अगर एक और लूप यहाँ पे लिख देते हो तो भी वो कांस्टेंट टाइम ही चलेगा, तो भी हमारा जो सोल्यूशन है वो ऑर्डर ऑफ एन ही रहेगा। ये आप समझ पा रहे हो। ये फॉर लूप जो है वो एन टाइम्स चला, और ये जो है लेट से इस वाले केस में तो चार बार चला, ठीक है, इस वाले केस में तो चार बार चला, तो फोर इंटू एन अगेन इस ऑर्डर ऑफ एन। अगर ये मान लो हजार बार चला तो हजार इंटू एन भी थाउजेंड एन, जो कि आप ऑर्डर ऑफ एन मान सकते हो। तो ये अंदर वाला जो लूप मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ वाइल वाला, ये कांस्टेंट नंबर ऑफ टाइम्स चलेगा, इसीलिए ऑर्डर ऑफ एन का ही सोल्यूशन हम बनाएंगे, ठीक है, ऑर्डर ऑफ एन का ही सोल्यूशन अपन बनाने वाले हैं, ठीक है। अब ये मैं यहाँ पे लिखता हूँ वाइल लूप। अब वाइल में अपने, अपने को क्या करना होगा, अब वन तो मिल गया है, अब मैं देखूंगा करंट नम जो है, करंट अंडरस्कोर नम प्लस करो इसमें one in num underscore set, क्या ये है क्या, क्या टू है क्या मेरे सेट में, अच्छा टू है, ओके, तो अब आप चेंज कर दो, यहाँ पे आप इसको चेंज कर दो। क्या चेंज करोगे, करंट अंडरस्कोर नम को, करंट अंडरस्कोर नम को इसको बढ़ा दो एक, और करंट स्ट्रीक को, करंट अंडरस्कोर स्ट्रीक को भी आप बढ़ा दो, एस टी आर ई के, ये बढ़ गया। ये काम लगातार करते जाओ, ये काम लगातार करोगे तो अगली बार में नम आपको क्या मिलेगा, टू के बाद फिर थ्री, थ्री भी मिल गया, ओके। करंट स्ट्रीक जो है वो लास्ट में ऐसे करते करते कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, फोर हुआ करंट स्ट्रीक, ओके। अब फिर अपन बाहर निकले, बाहर निकल के अपन फिर से चेक करेंगे, अपने अगले एलिमेंट की तरफ पहुंचेंगे। ये, ये आप समझ रहे हो, ये अपन एक एक एलिमेंट के लिए कर रहे हैं यार, एक एक एलिमेंट के लिए। पहले मैंने वन के लिए किया तो वन अगर चालू हो रहा है, वन से अगर चालू हो रहा है तो मैं यहाँ पे वन से चालू होता है अगर, तो मुझे पता चला कि अच्छा चार लेंथ का स्ट्रीक वन से बनता है। अब मैं क्या करूंगा, टू से देखूंगा, टू से मैं देखा, टू के बाद थ्री के बाद फोर, तो यहाँ पे टू के लिए तीन लेंथ का बन जाएगा, तो टू के लिए थ्री मिला मुझे, ठीक है। फिर थ्री के लिए मुझे क्या मिलेगा, थ्री के लिए मुझे दो लेंथ का मिलेगा, फोर के लिए मुझे एक ही लेंथ का मिलेगा, हंड्रेड के लिए मुझे एक ही लेंथ का मिलेगा, टू हंड्रेड के लिए एक ही लेंथ का मिलेगा।
आप आइडिया समझ पाए? तो ऐसे करते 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 आपको इस लूप से जब बाहर निकलोगे, ये वाले लूप से जब बाहर निकलोगे तो आपको क्या रिटर्न करना पड़ेगा, बेसिकली क्या रिटर्न करना पड़ेगा। अब देखो करंट स्ट्रीक जो है वो चेंज भी हो सकता है बीच में, ठीक है, करंट स्ट्रीक जो है वो चेंज हो सकता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे लॉन्गेस्ट स्ट्रीक नाम का एक डब्बा पकड़ के रखा था कि जब आप इस लूप से निकलो, जैसे मैंने एक एलिमेंट के लिए यहाँ पे किया, फर्स्ट वाले एलिमेंट के लिए यहाँ पे मुझे पता चला कि यहाँ पे फोर्थ लॉन्गेस्ट स्ट्रीक था। अब यहाँ पे आप क्या करो, लॉन्गेस्ट अंडरस्कोर स्ट्रीक के अंदर, लॉन्गेस्ट स्ट्रीक के अंदर बस कंपेयर कर दो, मैक्स जो भी है उसको डाल दो, मैक्स ऑफ करंट स्ट्रीक और लॉन्गेस्ट स्ट्रीक, इन दोनों में जो मैक्स होगा वो चीज डाल दो और इस लॉन्गेस्ट स्ट्रीक को रिटर्न कर दो। समझे होगे मेरे हिसाब से आप आइडिया क्या बोलना चाह रहा हूं। अब इसको कोड करके देखते हैं, आपको जरूर समझ में आएगा। तो सबसे पहला चीज, if not nums, अगर ऐसा है तो उस केस में रिटर्न कर दो जीरो, that is fine. अब एक सेट बना लो, num underscore set is equal to set of nums, that is fine. अब लॉन्गेस्ट अंडरस्कोर स्ट्रीक के अंदर में इनिशियली जीरो डाल दो, एक लूप दौड़ाओ for num in nums, sorry num underscore set में लूप दौड़ाना है, ठीक है। अब चेक करो क्या मेरा जो नंबर है वो पहला नंबर है क्या, num if num minus one not in num underscore set, अगर ऐसा है तो इसका मतलब वो पहला एलिमेंट है। अगर पहला एलिमेंट है तो बस करंट अंडरस्कोर नम के अंदर में नम को डाल दो और करंट स्ट्रीक को वन कर दो, करंट अंडरस्कोर स्ट्रीक को वन कर दो, ठीक है। अब वाइल लूप दौड़ाओ उस एलिमेंट के लिए, current plus current underscore num plus one in num underscore set. अगर मिलते जा रहे हैं एलिमेंट तो बस पकड़ पकड़ के उसको करंट अंडरस्कोर नम को एक बढ़ा दो, plus is equal to one, और करंट अंडरस्कोर स्ट्रीक को भी एक बढ़ा दो, ठीक। वाइल लूप से बाहर निकलो, लॉन्गेस्ट अंडरस्कोर स्ट्रीक के अंदर में मैक्स ऑफ क्या करना है, longest underscore streak comma current underscore streak, that is it. Last में रिटर्न कर दो लॉन्गेस्ट अंडरस्कोर स्ट्रीक, हो गया। रन कर देते हैं। यस, हमारे टेस्ट केस जो है पास हो चुके हैं, इसको सबमिट कर देते हैं। ओके, तो हमने यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है order of n time complexity लेके। मेरे हिसाब से आप आइडिया जो है वो समझे होगे, बड़ा सिंपल है, कुछ भी खास नहीं था, ईजी है, ठीक है, आप समझ गए होगे। इस वीडियो के लिए इतना ही रखता हूँ, अगले वीडियो में मिलता हूँ। Thank you.